नागपुर के अंबाझरी तालाब को 150 वर्ष पूरा इतिहास है। अंबाझरी तालाब की अवस्था ऐसी दयनीय हो गई है, अगर समय पर इसकी मरम्मत और मेंटेनेंस का कार्य नहीं किया गया तो आसपास की कई कॉलोनियों के साथ-साथ नाग नदी में बाढ़ आने से भारी नुकसान का खतरा बन गया है। इस ओर एम डब्ल्यू आर आर ए ने ध्यान देने की सख्त जरूरत है।
सिटी के 150 वर्ष पुरानी ऐतिहासिक अंबाझरी तालाब की अवस्था ऐसी दयनीय हो गई है कि अगर समय पर मरम्मत व मेंटेनेंस का कार्य नहीं किया गया तो तालाब की एक और दीवार टूट सकती है। इससे आसपास की कॉलोनियों के साथ ही नाग नदी में बाढ़ आने से भारी नुकसान का खतरा बन गया है। तालाब की सुरक्षा से संबंधित खबरों के प्रकाशित होते ही महाराष्ट्र जल संपदा नियम प्राधिकरण यानी एम डब्ल्यू आर आर ए ने स्वसंज्ञान लेते हुए खुद ही जनहित याचिका दायर कर ली है। साथ ही मनपा आयुक्त विदर्भ सिंचाई विकास महामंडल के कार्यकारी संचालक और जिलाधिकारी को 28 अक्टूबर को नोटिस जारी कर 23 नवंबर के पहले एफिडेविट पेश कर अपना पक्ष रखने को कहा गया है। दरअसल मेंटेनेंस व अनदेखी से अंबाझरी तालाब की बाउंड्री वॉल की हालत दयनीय हो गई है। तालाब में 12 महीने पानी लबालब भरा होता है। बारिश के दिनों में तो यह ओवरफ्लो होता है। पानी के दबाव से जर्जर हुई बाउंड्री अगर टूटी तो शहर के कई इलाके खतरे में आने का भय है। सिटी के इस 150 वर्ष पुराने तालाब की ऊंचाई 11 मीटर है। देखभाल व दुरुस्ती के अभाव में इसकी सुरक्षा दीवार की हालत दयनीय हो गई है। कुछ संगठनों ने मनपा के अधिकारियों का ध्यान भी इस ओर दिलाया था, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। जब इस संदर्भ में खबरें सामने आई तो एम डब्ल्यू आर आर ए ने खुद संज्ञान लेकर संबंधित अथॉरिटी के प्रमुख अधिकारियों को नोटिस जारी कर पक्ष रखने का समय दिया है। सुरक्षा दीवार को मरम्मत की सख्त जरूरत है और अब नोटिस जारी होने पर कार्य होने की उम्मीद नागरिकों को बंधी है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ संजय मेरे की रिपोर्ट, INBCN news, Nagpur.